नमस्कार, Haryana at 9 PM news channel में आप सभी का स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। दुनिया की रहस्यमयी फुंदुजी झील, जिसका पानी पीने से मिलती है मौत। ये धरती कई रहस्यों को अपने आप में समेटे हुए है। यहाँ के पहाड़, नदी, झील आदि के बारे में जानने योग्य कई सारी ऐसी बातें हैं जिनके बारे में इंसान अभी तक कुछ नहीं पता कर पाया है। हालांकि ऐसा नहीं है इन रहस्यों के बारे में इंसानों ने जानने की कोशिश नहीं की, लेकिन उनके हाथ हमेशा निराशा ही लगी। आज हम आपको एक ऐसे ही रहस्यमयी झील के बारे में बताने जा रहे हैं। पानी है बिल्कुल साफ। दुनिया में हजारों की तादाद में झीलें मौजूद हैं, लेकिन इनमें से कुछ ऐसी हैं जिनके रहस्य के बारे में आज तक इंसान नहीं जान पाया है। यह रहस्यमयी झील दक्षिण अफ्रीका के लिम्पोपो राज्य में है। इसे लोग फुंदुजी झील के नाम से जानते हैं। यह झील देखने में तो काफ़ी सुंदर है और इसका पानी भी काफ़ी साफ है, लेकिन जो इसका पानी एक बार पी ली, कहते हैं इसके बाद फिर मौत उसे अपनी आगोश में ले लेती है। भूस्खलन से हुआ झील का निर्माण। बताया जाता है कि झील का निर्माण प्राचीन काल में भूस्खलन के कारण हुआ, जिससे मुटाली नदी के प्रवाह को रोक दिया था। वहीं अब तक यह रहस्य बना ही हुआ है कि ऐसा क्या है इसके पानी को पीने से मौत हो जाती है। झील के बारे में कई कहानियां हैं मौजूद। झील के बारे में एक स्थानीय कहानी भी है। इसके मुताबिक प्राचीन काल में इस जगह पर एक कोढ़ी व्यक्ति लंबा सफर करके आया था। उसने जब स्थानीय लोगों से खाना और रहने के लिए जगह मांगी तो उसे नहीं दिया गया। उसके बाद उसने कोढ़ी ने लोगों को श्राप दिया और झील में जाकर गायब हो गया। हर साल स्थानीय लोग करते हैं डांस उत्सव का आयोजन। कहा जाता है कि झील के अंदर से डूबे हुए लोगों के रोने और ड्रम की आवाज़ आती रहती है। स्थानीय लोग यह भी कहते हैं कि इस झील की रक्षा पहाड़ों पर विशालकाय अजगर करता है। यह अजगर स्थानीय लोगों को नुकसान न पहुंचाए, इसलिए उसे प्रसन्न करने के लिए हर साल यहाँ के लोग नृत्य उत्सव का आयोजन करते हैं, जिसमें कुंवारी लड़कियां डांस करती हैं। 40 के दशक में एक शख्स ने की थी रहस्य को जानने की कोशिश। बताया जाता है कि 1946 में एंडी लेविन नाम के एक व्यक्ति ने झील के रहस्य को जानने की कोशिश की थी। वह पानी की सच्चाई का पता लगाने के लिए यहाँ आया था। उसने झील से थोड़ा पानी लिया और आसपास से कुछ पौधे लिए और चल दिया। कुछ देर चलने के बाद वह रास्ता भटक गया। जब तक उन्होंने पानी और पौधे फेंक नहीं दिए तब तक उनको रास्ता नहीं मिला। हालांकि घटना के कुछ दिनों बाद उनकी मौत हो गई थी। हर बार लगी विफलता हाथ। इसके बाद भी लोगों ने इस झील के रहस्य को जानने की कोशिश की, लेकिन हर बार विफलता ही हाथ लगी। कोई आज तक इस बात का पता नहीं लगा पाया कि आखिर क्यों इस पानी को पीने के बाद लोगों की मौत हो जाती है। कुछ लोगों का मानना है कि झील में कोई जहरीली गैस मिली हो सकती है। हालांकि इस बात का अभी तक कोई प्रमाण नहीं है।
लगातार खबरों से बने रहने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।